नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 45 वर्ष की महिला कैथली का अध्ययन करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है। वर्तमान समय में ये एस्ट्रोलॉजर हैं, वास्तु एक्सपर्ट हैं और आगे के जीवन के बारे में जानना चाहती हैं। पामिस्ट्री में काफ़ी इंटरेस्ट रखती हैं और काफ़ी बड़ी एस्ट्रोलॉजर है, काफ़ी बड़े बड़े सम्मान से इनको नवाजा गया है। तो ये आगे के विषय में जानना चाहती हैं, हस्तरेखा क्या बता रही है। एक इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है इनके लिए हस्तरेखा और बड़ी प्रभावित थी हमारे वीडियोस थे, तो मैं इनका धन्यवाद करना चाहूँगा। और आपके हाथ पर जितनी भी चीज़ें हैं मैं उसको बहुत बारीकी पूर्वक बताऊंगा। अगर कोई व्यक्ति एस्ट्रोलॉजर है और वो अपना हस्तरेखा दिखाना चाह रहा है तो इसका ये बिल्कुल अर्थ नहीं है कि उसको ज्ञान नहीं है। एक नया इंटरेस्टिंग टॉपिक है पामिस्ट्री का, उस पर भी वो जाना चाह रहा है, इसमें कोई बुराई नहीं है। तो इनके हाथ पर कुछ चमत्कारी चिन्ह अवस्थित हैं, क्योंकि जो ज्योतिषाचार्य वगैरह होते हैं वो बड़े ज्ञानी होते हैं। बिना ज्ञान के आप ज्योतिष विद्या के आप छोटा सा विद्या भी ग्रहण नहीं कर सकते। तो विद्या के बाद ही आपका ज्ञान का निर्धारण होता है। जितना ज़्यादा आपने पढ़ाई एक्सपीरियंस गेन किया होता है उस हिसाब से आप ज्ञानी व्यक्ति के रूप से जाने जाते हैं। तो इनके हाथ पर जो चिन्ह है ये आपको अंतर्राष्ट्रीय ख्याति जरूर दिलाता है। और अगर आपके किसी व्यक्ति के हाथ पर इस प्रकार के चिन्ह होंगे तो आप भी अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त करेंगे, आपको भी अंतर्राष्ट्रीय सम्मान मिलेगा, सम्मानित किया जाएगा और जीवन पर कोई खास दिक्कतें नहीं होंगी। और धन को लेके भी चीज़ें बड़ी अच्छी मौजूद है इनके हाथ पर भी। तो आइए देखते और समझते और जानते हैं। और आज के वीडियो में जिनको ज्योतिषाचार्य बनने में इंटरेस्ट है वो आज के वीडियो पूरा देखो। आज मैं इस बात को भी क्लियर करूंगा कि एक सफल ज्योतिषाचार्य आप किस लाइन के होने के बाद बन सकते हैं, एक सफल भविष्यवक्ता आप किस लाइन के होने के बाद बन सकते हैं। तो आइए एक एक करके चीज़ों को समझते हैं। पहले अंतर्राष्ट्रीय ख्याति के चिन्ह की तरफ विचार करते हैं। तो ये बनता है सूर्य पर्वत पर। तो ये सूर्य पर्वत है और अगर आप सूर्य पर्वत पर गौर करेंगे तो यहाँ पर एक फिश जैसी आकृति का निर्माण हो रहा होगा। इस जगह पर फिश आपके अंतर्राष्ट्रीय ख्याति की तरफ इशारा कराता है। इस पार्टिकुलर जगह पर फिश आपको उच्च स्तरीय सम्मान दिलाता है। ज़रूरी नहीं है कि आप ज्योतिष बन के ही उच्च स्तरीय सम्मान को प्राप्त कर सकते हैं, आप डॉक्टर बन के भी उच्च स्तरीय सम्मान को प्राप्त कर सकते हैं, आप इंजीनियर बन के भी एक उच्च स्तरीय सम्मान को प्राप्त कर सकते हैं। तो वो डिपेंड करता है कि आप क्या कार्य कर रहे हैं। आपको अंतर्राष्ट्रीय ख्याति किसी भी कार्य में मिल सकती है, इस बात में कोई डाउट नहीं है। तो चलो ये तो होगी पहली बात, ज़बरदस्त बात। उसके बाद एक बढ़िया सूर्य रेखा आगे बढ़ रही है और यहाँ पर एक बढ़िया त्रिभुज, क्या बात है, ये वाली भी एक पूरे पुण्य रेखा और यहाँ से भी सूर्य रेखा बड़ी ज़बरदस्त है। तो सूर्य रेखा में कोई कमी वाली बात नहीं है, सूर्य रेखा में विशेष कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर प्रबल सूर्य रेखा हो तो उनको जीवन पर और क्या चाहिए, उनको जीवन पर और क्या चाहिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
तो सूर्य रेखा आपके मान सम्मान प्रतिष्ठा को बताती है। इसी वजह से अगर किसी व्यक्ति के सूर्य पर्वत पर फिश साइन बन जाए तो वो अंतर्राष्ट्रीय ख्याति को ज़रूर प्राप्त करते हैं। उनके जीवन पर अंतर्राष्ट्रीय ख्याति मतलब अंतर्राष्ट्रीय सम्मान उनको ज़रूर ज़रूर प्राप्त होता है। तो ये चीज़ हो गया पहला। अब दूसरी महत्वपूर्ण बात, अब सूर्य रेखा आपके विद्या को भी दर्शाती है, क्योंकि आपको सम्मान तभी प्राप्त होगा जब कोई आप अच्छा कार्य करेंगे, और आप अच्छा कार्य तभी कर पाएंगे जब आपके अंदर कुछ करने की क्षमता होगी, आप में यश प्राप्ति की क्षमता होगी, आप में ज्ञान अर्जन करने की क्षमता होगी। अगर आपने अंतर्राष्ट्रीय ख्याति खेल में प्राप्त किया तो मंगल प्रबल होता है। अगर आपने कोई वैद विद्या के क्षेत्र में ख्याति को प्राप्त किया मतलब आपका सूर्य रेखा प्रबल होता है। अगर इसी प्रकार से आपने कोई व्यापार के सेंस में अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त की तो सूर्य रेखा के साथ साथ बुध रेखा को भी देखा जाता है। तो सूर्य रेखा बड़ी आला दर्जे की थी, तो अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर सूर्य रेखा है तो वो विद्या से जुड़ा हुआ कोई भी कार्य कर सकते हैं, डॉक्टर, इंजीनियर, एस्ट्रोलॉजर, हर तरीके के कार्य में निपुणता को प्राप्त कर सकते हैं। इसके उपरांत एक ज़बरदस्त दिख रही है भाग्य रेखा, बड़ी आला दर्जे की है, और भाग्य रेखा अच्छी हो तो पैसे आते रहते हैं। भाग्य रेखा पर एक स्क्वायर साइन, ये भी जातक के जीवन पर धनागमन को बताते हैं। आगे भी भाग्य रेखा चल रही है, कुछ दो ब्रांचेस के साथ है, क्या बात है। भाग्य रेखा जीवन के अंतिम समय तक भी बढ़िया दिख रहा है, चमत्कारी दिख रही है, तो भाग्य रेखा में कोई कमी नहीं है। बुद्ध रेखा अच्छी है, व्यापार भी आप कर सकती है, और बुद्ध रेखा अच्छा हो तो महिलाएं पैसे जमा करने वाली या बचाने वाली होती हैं, एकदम बेफजूल का खर्च करने वाली नहीं होती हैं। एक बढ़िया धन त्रिभुज बना है, अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर धन त्रिभुज बन जाए तो फिर तो जातक के जीवन में ऐसे ही परेशानी नहीं होती। ये कुछ यात्रा के योग है, विदेशी धरती से धन लाभ को बताते इस केस में होता ही है। और बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज है, सूर्य बुध अच्छा है तो बुद्धि विवेक से कार्य करने की बड़ी तमन्ना है, ये सब पॉजिटिविटी है। जीवन रेखा पर प्रगति की रेखा थी, लाइफ में तरक्की और प्रगति होती है। इसके उपरांत अगर देखो शुक्र प्रबल है, दोनों मंगल बढ़िया है, लगभग लगभग प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में है। तो ये तो हो गई राज्यों कारक स्थिति, कंफर्टेबल लाइफ बिताते, नो डाउट। अब हम अब हम इंडिकेट करेंगे नेगेटिव चीज़ को, क्योंकि हथेली पर नेगेटिविटी भी होती है, तो हमें नेगेटिव चीज़ पर भी ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है। तो नेगेटिविटी में ना देखो बहुत इंडिपेंडेंट सोच है आपका, तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा प्रॉब्लमेटिक करता होगा, सुनने की आदत नहीं है। हालांकि आयु 45 वर्ष की और ज्ञानी है तो फिर अब चलो ठीक है, अब तो वो अर्थ भी नहीं बनता इन चीज़ों का, लेकिन ऐसे व्यक्ति बड़े इंडिपेंडेंट ख्यालात के होते हैं। पारिवारिक द्वंद्व रहेंगे, ये पहली बहुत बड़ी नेगेटिविटी आपके पारिवारिक द्वंद्व की तरफ इशारा करा रही है। जातक को कहीं से प्रॉब्लम नहीं होती, पारिवारिक मामले में ही होती है, तो परिवार के मामले में थोड़ी दिक्कत। बाद में कुछ राहु रेखाएं थोड़ी कष्ट दी हैं आपको, समय समय पर रहा है, उस सारे समय को मैं निर्धारित कर दूंगा। ये भी एक राहु रेखा थी। इसके बाद और देखो नेगेटिविटी तो कोई खास नहीं है नेगेटिविटी, अब हल्की फुल्की थोड़ी मूड स्विंग है, वो सब तो मैं बता दूंगा। हालांकि ये सब तीस बत्तीस साल तक ही प्रभाव डालता है, उसके उपरांत तो कुछ भी नहीं। तो अभी आपके जीवन रेखा से आगे के लाइफ को हम क्लियर कर देते हैं।
तो इंडिपेंडेंट आप बचपन से ही रही हैं। हाँ, एक दिक्कत के योग तो लगभग चौदह वर्ष में, फिर एक आपके लगभग बीस वर्ष में था, बाईस में तरक्की थी, फिर चौबीस में दिक्कत, फिर एक छब्बीस में, अट्ठाईस में तीस तक, मतलब तीस तक कुछ दिक्कतें रही हैं। बीच बीच में हल्की प्रगति की रेखा थी, कुछ कुछ तरक्की भी हुई लेकिन दिक्कतें भी रही। फिर एक लगभग चौंतीस वर्ष में तरक्की थी, फिर छत्तीस में था, फिर अड़तीस में था, फिर बयालीस में, फिर एक लगभग छियालीस साल के आसपास क्या बात है, फिर एक लगभग बावन में, बावन के बाद भी बहुत ज़बरदस्त आपकी जीवन रेखा, एक फिर जैसी आकृति आकस्मिक धन लाभ होता है, उसके बाद कुछ यात्राएं जीवन पर बनी रहेंगी। आगे भी जीवन रेखा बेहतर है, तो जीवन रेखा को लेकर कोई कमी नहीं है। लग्जूरियस लाइफ के योग बने वो तो रहेगा, थोड़ा स्ट्रेस का योग ज़रूर था जीवन पर, इस केस में स्ट्रेस होता है। बाकी ये शुक्र पर ये रेखा मनी मैनेजमेंट को बताती है। शुक्र प्रबल है, कंफर्टेबल लाइफ रहेगी। हाँ, ये थोड़े दिक्कत का योग ज़रूर थे, इंसान सोचते ज़्यादा है या कोई जीवन पर कारण बन जाएगा सोचने का। बाकी सू आपकी शुक्र और मंगल दोनों प्रबलतम स्थिति में है, तो ये इस बात का परिचय कराती है कि जातक का जीवन वैसे ही कंफर्टेबल रहता है, कंफर्टेबिलिटी में विशेष कोई दिक्कत नहीं है। तो ये भी इनकी पॉजिटिविटी थी, नेगेटिविटी थी, क्वेश्चन था। अभी इनके हथेली का हम जलन अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखें, सीखें, समझें। तो यहाँ पर से आ गया स्क्वायर स्पाम, प्लानिटरी कंडीशंस अच्छे हैं तो राज्यों कारक हथेली है, कंफर्टेबल लाइफ रहती है, गुलाबी धन को अट्रैक्ट करती है, बढ़िया थंब है, सशक्त व्यक्ति होते हैं, ऐसे व्यक्ति अपने सोच को लेकर काफ़ी सशक्त हैं और काफ़ी ज़्यादा ही ऐसे व्यक्ति पराक्रमी होते हैं, बड़े स्ट्रांग व्यक्तित्व के होते हैं, स्ट्रांग इच्छा शक्ति है, यवा आकृति जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। डिजायर्स के अच्छे लाइन से तो बड़े महत्वाकांक्षी हैं और एक बढ़िया थंब, इतना बढ़िया थंब आपको एक बहुत शानदार व्यक्तित्व प्रदान करता है। अगर मैं आगे देख लूँ, समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी समझदार हैं, हाँ, थोड़े इंट्रोवर्ट ज़रूर हैं। तो ये चार लाइन इनके क्वेश्चंस थे, ये चार लाइन क्या इंडिकेट करते हैं? अगर चार फैलेंज हो तो क्या इंडिकेट करते हैं? कुछ नहीं, आपके इंट्रोवर्ट नेचर को कुछ खास इसका मतलब नहीं होता है, इसको लेके डरने की आवश्यकता नहीं है। बाकी कुछ अच्छी रेखाएं भी आपके हाथ पर ही इंडिकेट करती है, ऐसे व्यक्ति दिल के बड़े अच्छे होते हैं। बुद्ध फिंगर फर्स्ट फैलेंस तक है तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल। फिंगर लंबे खड़े हैं तो अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छा सामर्थ्य जरूर होता है जीवन पर आगे बढ़ने का। अगर मैं आगे देख लूँ तो यहाँ से दबाव, थोड़े पारिवारिक द्वंद्व दुविधाएं रहेंगी। स्क्वायर है, छत्तीस वर्ष के बाद अच्छा जीवन रहा है। परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहती है। माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग के तेज है, इंडिपेंडेंट है। हृदय रेखा भी शानदार है, स्ट्रांग हृदय के मालकिन है। बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग की बहुत तंदुरुस्त है। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती। जीवन के अंतिम पड़ाव तक पड़ाव तक भाग्य रेखा है, दो तीन ब्रांचेस के साथ, क्या बात है, भाग्य की धनी है आप। ये थोड़ा डिस्टर्ब शुक्र बने थे, मूड स्विंग होता है। बाकी लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है तो बहुत समझदार, समझदारी में कोई कमी नहीं। एक फिश जैसी आकृति है, आकस्मिक धन लाभ के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय ख्याति को भी बताती है। आगे भी ज़बरदस्त सूर्य रेखा चल रही है, यहाँ पर एक ट्रायंगल, क्या बात है, एक से अधिक सूर्य रेखा पूरे पुण्य रेखा के साथ जीवन में परिवर्तन लाता ही है। एक बढ़िया दिख रही है आपकी स्क्वायर साइन, ये लगभग आपके छत्तीस वर्ष के बाद सक्रिय था, प्रॉपर्टी के योग को बताता है। पचपन साल तक रहेगा, डेफिनेटली इसका आपको साथ मिलेगा। बुद्ध पे खड़ी रेखा है, दिमाग तेज है, सूर्य बुद्ध अच्छा है तो बुद्धि विवेक से कार्य करने की इच्छा है।
दोनों मंगल प्रबल है, हाईली एनर्जेटिक, लेकिन हाँ थोड़े धोखे और थोड़े टेंशन के योग बने थे, जो कि छत्तीस सैंतीस साल के आयु तक रहते हैं। चूँकि मंगल प्रबल है तो ऐसे व्यक्ति हर एक प्रकार की चिंता को झेल लेते हैं। चंद्रमा अच्छी स्थिति में है, कुछ यात्रा के योग थे, जीवन पर बने रहते हैं, विदेशी धरती से धनलाभ के योग थे। भाग्य रेखा चंद्र से गई है, लोगों से जुड़ा हुआ कार्य में सफलता, बाकी आगे की भाग्य रेखा भी बेहतर है। एक चमत्कारी बुद्ध रेखा मनी ट्रायंगल के साथ है, जीवन पर यह धन को जरूर देता है, जीवन पर यह कहीं ना कहीं पैसे को जरूर इंडिकेट करता है, इनके जीवन पे धन की दिक्कत होती नहीं है, होती नहीं है। तो चलो ये तो हो गई बात। अब हम आगे विचार करते हैं इनके फिश साइन पर। तो ये जीवन रेखा के साथ है, केतु पर्वत पर है, तो ये इंडिकेट कर रहा है आकस्मिक धन लाभ, तो इन्वेस्टमेंट का आपको रिटर्न मिलेगा। तो ये था इनके तरीका पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।